अगर आप भी फ्री में सोलर पैनल लगवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बिजनेस प्लान भी बताऊंगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप अपने यूज़ के लिए इसको उपयोग में लेना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, तो काफ़ी अच्छे प्लान के बारे में मैं आपको बताऊंगा। ये ऑफिशियली है, हमारे भारत सरकार के द्वारा ये दिया जा रहा है, प्रदान किया जा रहा है। तो चलिए दोस्तों पूरे प्रोसेस, पूरे स्टेप को जान लेते हैं और आप किस प्रकार से सोलर पैनल अपने छत पे लगवा पाओगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो मैं हूं अमर और चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं।
सब्सक्राइब करें tech gupta चैनल को और दबाएं इस घंटे को ताकि आप देख सकें टेक्निकल और सीएससी वीडियोस सबसे पहले।
दोस्तों अगर आप सोलर पैनल्स के बारे में अधिक जानकारी चाहते हो या अप्लाई करना चाहते हो या अगर आप कुछ भी जानना चाहते हो तो ये जो साइट है इसका यूआरएल आप देख सकते हो, solarrooftop.gov.in। तो दोस्तों ये जीओवी की साइट है, इस पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। बेधड़क आप, आप आके यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आपको यहाँ पे बड़े ही आसानी से solar सिस्टम प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैं पहले बता देता हूँ, solar energy जो जनरेट होता है वो सोलर पैनल की मदद से जनरेट होगा और उसकी बदौलत आप अगर इसका बिजनेस करना चाहो तो वहां से आप कुछ बेनिफिट भी कमा पाओगे, या अगर आप अपने घर में इसको उपयोग में लेना चाहो तो घर के लिए भी आप बिजली उत्पन्न कर पाओगे और आप solar सिस्टम की मदद से इलेक्ट्रिक जनरेट कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम आपको कुछ फैक्यूज दिखा देना चाहेंगे, फ्रैंकली आस्क्ड क्वेश्चन। मतलब दोस्तों जो भी इस पर रजिस्ट्रेशन करना चाहता है उनके मन में कुछ सवाल जरूर आते हैं, कुछ सवाल आते हैं जिनका जवाब यहाँ पे आपको दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया what is a solar root rooftop system. Solar rooftop system क्या है ये आपको बताया गया है। In a solar roof system the solar panel are installed in the roof of any residential, commercial, industrial and industrial building. This can be two type. Solar roof system which storage facility using battery and grid connect solar rooftop system. तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है solar rooftop सिस्टम जो होता है आपको दो प्रकार में हो जाती है। एक जो होता है जिसमें आप बैटरी का यूजेस लेते हैं, जैसे कि दोस्तों आप सोलर पैनल से एनर्जी जो जनरेट करते हैं उसको आप अपने बैटरी में स्टोर करके रखते हैं ताकि आपको जब ज़रूरत हो तब आप उसका उपयोग कर सकें। एक होता है डायरेक्ट, जैसे कि दोस्तों आपके घर पे बिजली आती है, जितने देर के लिए बिजली रहती है उतना ही देर आप उसको यूज में ले पाओगे। और एक होता है इन्वर्टर, अगर आपके घर पे बिजली आती है तो आप अपने इन्वर्टर को चार्ज कर लोगे और आप अपने इन्वर्टर को कभी भी उपयोग में ले पाओगे। तो यही दो सिस्टम होता है। पहला जो होता है solar रूफटॉप सिस्टम, वो आपको यूजिंग बैटरी होती है, दूसरे में बैटरी आपको नहीं मिलती है। तो यहाँ पे यही बातें बताई गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखते हैं solar जो solar रूफटॉप सिस्टम क्या है, और ग्रिड सिस्टम क्या होता है, क्योंकि दोस्तों बैटरी वाले तो सभी को पता है और ग्रिड सिस्टम के बारे में यहाँ पे आपको बताया गया है। तो ग्रिड सिस्टम में जो होता है, आपका जो सोलर पैनल है डायरेक्ट डीसी पावर जनरेट करता है, डायरेक्ट करंट जनरेट करता है। सॉरी दोस्तों, डायरेक्ट करंट जनरेट करता है, उसको एक कन्वर्टर की सहायता से एसी करंट में कन्वर्ट कर दिया जाता है। आपका जो सोलर पैनल है वो डीसी करंट जनरेट करेगा और एक कन्वर्टर लगा दिया जाएगा। सिंपली दोस्तों, सिंपल शब्दों में आप एक मशीन समझ लीजिए, आपकी सोलर पैनल में एक मशीन लगा दी जाएगी जो डीसी करंट को एसी करंट में कन्वर्ट करके आपको 220 से 240 वोल्ट का वोल्टेज प्रदान करेगा। ये तभी तक होगा जब तक आपका सोलर पैनल सूर्य के कांटेक्ट में रहेगा, मतलब जब तक सोलर पैनल पे धूप आती रहेगी। और दोस्तों अगर आप यहाँ पे लगाते हैं first solar rooftop system which storage faculty using battery, तो ये सबसे अच्छी होती है, क्योंकि दोस्तों जब तक सूरज की रोशनी है सोलर पैनल इलेक्ट्रिक जनरेट करेगा, डीसी करंट जनरेट करेगा और आपके बैटरी को चार्ज करेगा। फिर आप बैटरी को यूज में ले पाओगे जब आपको जरूरत होगी। अब हम दोस्तों इस पे बात करते हैं कि ये किस प्रकार से फ्री है और ये कितना फ्री है, वाकई में ये फ्री है या नहीं, आपको क्या इन्वेस्टमेंट करनी होगी, लेने के लिए क्या-क्या रूल्स की जरूरत है, क्या-क्या मैंडेटरी होना चाहिए, क्या-क्या यहाँ पे रिक्वायरमेंट होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं solar rooftop कैलकुलेटर, इसमें आपको सारी बातें पूरे विस्तार में समझाई गई है। चलिए दोस्तों हम इस पे बात करते हैं। solar rooftop कैलकुलेटर जो होता है इसमें दोस्तों आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि टोटल रूफटॉप एरिया, आप अपने एरिया के हिसाब से यहाँ पे अनुमान लगा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आपके छत पे 130 स्क्वायर फीट का एरिया है, 150 स्क्वायर फीट का एरिया है, उस पे आप कर सकते हैं। आप एनर्जी के अनुसार भी कर सकते हैं, मतलब कि आपको डेढ़ किल, किलो वाट एनर्जी चाहिए, डेढ़ किलो वाट पर घंटा 1.4 के बी एच आपको एनर्जी चाहिए, तो उस हिसाब से। और दोस्तों आप अपने बजट के हिसाब से भी यहाँ पे अनुमान लगा सकते हैं। सबसे अच्छा होता है बजट, क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि आप इसके लिए कितना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कितना खर्च कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप 1 लाख से ऊपर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो सबसे छोटा इन्वेस्टमेंट जो होता है 1 लाख का होता है। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पर 1 लाख रुपए डाल देना है। दोस्तों 1 लाख यहाँ पे आपको डाल देना है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने तो लिखा था कि फ्री, तो 1 लाख क्या बात है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आती है 1 लाख रुपए, वो एक बजट होता है कि आप इतना बजट लगा सकते हो। एक्चुअल में दोस्तों ये फ्री हो जाएगा। किस प्रकार से फ्री होगा? ये इफेक्टिवली फ्री होता है, ये पूरी तरह से आप फ्री इसको नहीं मान सकते हो। इस पे दोस्तों आपको 30% subsidy मिलती है, 70% आपको EMI मिल जाएगा। तो उस पर हम बात कर लेते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। आपको पता है हम बिहार से हैं, आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है, रेसिडेंटल है, कॉमर्शियल है या जो भी है। तो दोस्तों हम अपने घर के लिए यूज में लेना चाहते हैं तो रेसिडेंटल हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे ये डायरेक्ट ले लेता है कि बिहार में जो है इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट क्या है, तो आठ रुपये किलोवाट घंटा है। तो यहाँ का जो भी है वो आप देख सकते हैं। सिंपली दोस्तों आप जैसे ही अपना यहाँ पे स्टेट डालोगे, रेसिडेंटल या जो भी कैटेगरी आप सिलेक्ट करोगे, यहाँ पे आपको कॉस्ट दिखा देगा। सिंपली आपको कैलकुलेट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप कैलकुलेट पे क्लिक करोगे तो एक लाख के बजट में जो है आपको प्लांट मिलेगा, उस प्लांट से 1.4 के डब्ल्यू किलोवाट एनर्जी आप जनरेट कर पाएंगे। तो ये बात यहाँ पे बताई गई है। और दोस्तों यहाँ पे जो कॉस्ट आता है वो कॉस्ट आपको सेवेंटी थाउजेंड का आता है। किस प्रकार से तीस परसेंट आपको subsidy मिल जाती है, तो तीस परसेंट यानी कि एक लाख का तीस परसेंट तीस हजार रुपये आपको देना होता है सत्तर हजार रुपये। वो भी दोस्तों आपको सत्तर हजार रुपये नहीं देना होगा, ये आपको EMI में चली जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे किस प्रकार से EMI में चली जाएगी उसमें हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आप जो प्लांट लगाते हो इस प्लांट से एक साल में जो एनर्जी आप जनरेट कर पाओगे वो उन्नीस सौ बत्तीस किलोवाट घंटा एनर्जी जनरेट कर पाओगे। और दोस्तों ये जो प्लांट होता है इसका एक वैलिडिटी होता है, एक समय सीमा होता है, वो आप समझ सकते हो 25 इयर्स की समय सीमा होती है। और 25 साल में जो दोस्तों आप एक, एक लाख के प्लांट से यानी कि तीस हजार आपको subsidy और सत्तर हजार EMI, तो इससे आप जो है अड़तालीस हजार तीन सौ किलोवाट घंटा एनर्जी जनरेट कर पाएंगे। और दोस्तों किलोवाट घंटा जो एनर्जी है आपको इतनी खपत नहीं होगी, तो सिंपली दोस्तों आप इसको बेच भी पाओगे। जो भी रेट आपके इधर चल रहा है आठ रुपए किलोवाट घंटा हमारे इधर चल रहा है, आपके इधर कुछ अलग हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप बेचते हो तो मंथली आप जो है इससे बारह सौ अट्ठासी रुपए का एनर्जी जनरेट कर पाओगे। और दोस्तों अगर आप सालाना बात करें तो सालाना आप पंद्रह हजार चार सौ छप्पन रुपए की एनर्जी जनरेट कर पाओगे। अगर दोस्तों हम लाइफ टाइम की बात करें, 25 साल में आप इस प्लांट से एक लाख के प्लांट से कितना एनर्जी जनरेट कर पाओगे, तो तीन लाख छियासी हजार चार सौ रुपए की आप एनर्जी यहाँ पे जनरेट कर पाओगे। और दोस्तों अगर हम बात करें इन्वायरमेंट में, तो दोस्तों अगर आप जनरेटर लेते हैं या कोई अन्य मशीन लेते हैं, उससे जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है, तो ये जो solar सिस्टम आप लेते हैं ये इको फ्रेंडली होता है। इससे आप 40 टन कार्बन डाइऑक्साइड की खपत को बचा पाओगे, 40 टन आप कार्बन डाइऑक्साइड को बचा पाओगे। और यहाँ पे दोस्तों आप जो होते हैं, आप जो पेड़ लगाते हैं, अच्छे काम करते हैं, तो ये solar सिस्टम लगाने से जो आप जितना 25 साल में काम करोगे, 25 साल में अगर दोस्तों आप तिरसठ पेड़ लगाते हो, उतना आप अपने बायो इन्वायरमेंट के पक्ष में काम करोगे। अब दोस्तों हम बात करते हैं EMI कैलकुलेटर के बारे में। तो दोस्तों आपने प्लान डाला था एक लाख रुपए का, मतलब आपकी बजट थी एक लाख रुपए, जिसमें से गवर्नमेंट आपको तीस परसेंट subsidy दे रही है, यानी कि आपको तीन हजार रुपए subsidy दे रही है। इसमें दोस्तों आपको डाउन पेमेंट क्या करना होगा, डाउन पेमेंट तो एक हिसाब से आपको तीस हजार का सरकार कर ही रही है, आपको कुछ भी नहीं करना है, यानी कि आपको अपने घर से कुछ नहीं लगाना है। डाउन पेमेंट हमारे गवर्नमेंट के द्वारा दी जाएगी तीस हजार की। अब बची सत्तर हजार टोटल लोन। लोन अमाउंट जो हुआ सत्तर हजार रुपया। इस पे दोस्तों अगर हम इंटरेस्ट रेट की बात करें तो 8.45% आपको इंटरेस्ट लगेगा। और दोस्तों इंटरेस्ट लेने के बाद अगर आप EMI कैलकुलेट करते हैं 10 साल के लिए लोन पीरियड, मतलब कम से कम 10 साल के लिए आप लोन ले सकते हैं यहाँ पे दोस्तों, और आप 30 साल तक का भी ले सकते हैं। तो EMI जैसे ही दोस्तों आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पे सत्तर हजार का आपको 8.45% से आठ सौ छियासठ रुपये पर मंथ देना पड़ेगा। यानी कि दोस्तों आपने एक लाख का प्लांट लिया, एक लाख में तीस हजार रुपए आपको subsidy मिल गई, बचा सत्तर हजार, सत्तर हजार आपको EMI मिल गया। EMI में आपको देना है मात्र आठ सौ छियासठ रुपए हर महीने। और दोस्तों आप जो हर महीने इलेक्ट्रिक जनरेट कर रहे हैं, बिजली उत्पन्न कर रहे हैं, वो आप कर रहे हैं बारह सौ अट्ठासी रुपए का, और देना है आपको आठ सौ छियासठ रुपए। यानी कि दोस्तों आप बिजली भी ले लोगे, आपको कमाई भी कुछ हो जाएगी। दोस्तों आपके घर में 200, 300, 400, 500 का बिजली भी अगर उपयोग होता है तो आप 300 का बिजली तो आराम से बेच पाओगे। अगर दोस्तों आप हजार रुपए की बिजली उत्पन्न करते हो तो 288 का तो आप बेच पाओगे ना। तो यहाँ पे दोस्तों आठ सौ छियासी रुपए हर मंथ कोई बड़ा रकम नहीं होता है, और आपको जो है टोटल यहाँ पे पेमेंट करना होगा आठ सौ छियासी रुपए से 10 साल, तो यानी कि आपको एक लाख तीन हजार के करीब कुछ करना होता है। तो चलिए दोस्तों उस पर भी हम बात कर लेते हैं। सिंपली हम आपको अपने कैलकुलेटर से कैलकुलेशन करके दिखा देते हैं कि एक्चुअल जो है आपको कॉस्ट क्या आती है। आपको जो आती है आठ सौ छियासठ रुपए से एक साल का पहले हम कैलकुलेशन करेंगे, एक साल तो बारह, तो यहाँ पे दोस्तों आपको आता है दस हजार, और दस साल की हम बात करते हैं तो सिंपली इसको आप मल्टीप्लाई करोगे टेन से, तो आपको जो कॉस्ट आएगी एक लाख उनचालीस सौ बीस रुपए, एक लाख तीन हजार नौ सौ बीस रुपए आपको टोटल देना होगा इसमें EMI कैलकुलेट करके। साथ में दोस्तों तीस हजार की subsidy आ जाएगी। तो यही दोस्तों अगर आप मार्केट से ऐसे लेते हैं 1.4 किलो वाट का तो आपको डेढ़ लाख के करीब प्लांट आ जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको पूरा पेमेंट एक बार में करना होता है, लेकिन सरकारी योजना के तहत आपको एक रुपया भी पेमेंट नहीं करना है, आपको बस आठ सौ छियासठ रुपए पर मंथ देना होगा। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि इसको आपको लेना कैसे है, इस पे आवेदन आपको किस प्रकार से करना है। तो दोस्तों आप तो सारा बात समझ लिए कि आपको क्या बेनिफिट है, कैसे बेनिफिट है, किस प्रकार से आपको करना है। अब हम बात करते हैं इस पे आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो सिंपली दोस्तों आपको होम पे चले जाना होगा। होम पे आप जैसे ही जाओगे आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिल जाएगा और आप रजिस्ट्रेशन कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप solar रूफ रूफटॉप कैलकुलेटर के नीचे देखोगे इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्टेड फॉर्म, मतलब आप इंस्टॉलेशन करवाने में इच्छुक है, जागरूक है। तो सिंपली दोस्तों आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म खुल के आ जाता है, solar rooftop installation interested form. तो दोस्तों आपको कैटेगरी सिलेक्ट करना है, आप किस कैटेगरी के लिए चाहते हैं। दोस्तों आप कहीं से भी है, अगर आपका बिजनेस है या आपका घर है या गवर्नमेंट, कुछ भी, आप कोई भी जगह पे इसको लगा सकते हैं। तो दोस्तों आप कॉमर्शियल लगा सकते हैं, इंडस्ट्रियल लगा सकते हैं, गवर्नमेंट, सोशल सेक्टर, आप कहीं पे भी लगा सकते हैं जिस प्रकार से। तो दोस्तों सिंपली हम डोमेस्टिक खुद के यूज के लिए लेना चाहते हैं तो यहाँ पे हम डोमेस्टिक सेलेक्ट करेंगे। नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे इंडिविजुअल, तो जो भी आपका नाम है वो आपको डाल देना। आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डाल देना है, पिन कोड आपको डालना है, स्टेट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ईमेल आईडी डालना है, लैंडलाइन या फोन नंबर आपको यहाँ पे डालना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको इंस्टॉलेशन डिटेल्स दिखाने को मिलेगा। तो सिंपली दोस्तों do you know the sufficient suitable size of the plant of your building, तो दोस्तों यहाँ पे आपको यस करना है। और सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे size of the power plant in K W, तो दोस्तों आप कितना किलोवाट का साइज लेना चाहते हैं, तो हमने तो देखा था एक लाख के बजट में 1.4 किलोवाट का। तो सिंपली दोस्तों आप यहाँ पे 1.5 सेलेक्ट कर सकते हैं या 1 डाल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है shadow free rooftop are available, मतलब आपके छत पे कहीं पे ये तो नहीं आ रहा है, मतलब परछाई तो नहीं आ रही है, उस पर प्रॉपर धूप तो आ रही है, तो वो आपको डाल देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो कंपनी आती है कैरक्स होती है। दोस्तों बिजनेस मॉड्यूल्स जो होता है वो बताया गया है, कैरक्स होता है और उसके बाद रेस्क्यू होता है, रूट फाइंडिंग होता है। दोस्तों अगर आप कैपेक्स करते हैं, कैपेक्स अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो कैपेक्स में होता है कि ये जो सिस्टम होती है उसकी जो मेंटेनेंस होती है वो कंपनी के द्वारा दो साल तक किया जाएगा। अगर दोस्तों आप अपने घर पे लगाते हैं तो आप दो साल तक कंपनी के द्वारा ले लीजिए यहाँ पे मेंटेनेंस। अगर आप दोस्तों खुद से करना चाहते हैं तो ये कैपेक्स सबसे बढ़िया रहेगा, क्योंकि इसमें दो साल सिर्फ कंपनी देगी मेंटेनेंस। उसके बाद दोस्तों उसमें जो भी साफ सफाई होता है, जो भी तार वगैरह ढीला हो जाता है वो आप खुद से भी कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ा इंजीनियरिंग की ज़रूरत नहीं है। अगर दोस्तों आप तो आप रेस्को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे जो होती है 15 से 25 साल तक जो मेंटेनेंस होती है वो कंपनी करती है, यानी कि दोस्तों आपको चार्जेस यहाँ पे ज़्यादा आ जाएगी। तो सिंपली दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है कैपेक्स ही सिलेक्ट करना है। अब दोस्तों आपको जो भी यहाँ पे दिखती है इंस्टॉलेशन तो वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे दोस्तों any of five any of this five आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे ये कैप्चा डालना है, सबमिट करना है, आपको एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। कंपनी आपसे संपर्क कर लेगी और आपके घर में जो है आपके रूफ पे ये पावर प्लांट लगा दिया जाएगा बहुत ही कम कीमत में, बहुत ही आसानी से। दोस्तों अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल आता है तो आप हमसे बेधड़क होकर पूछ सकते हैं और आप समझ जाइए कि बहुत अच्छा प्लान है। आपको एक लाख के करीब पड़ता है इसमें पूरा कॉस्ट, एक लाख तीन हजार के करीब पूरा कॉस्ट पड़ता है, वो भी बहुत छोटा छोटा किस्तों में पड़ता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप बड़े ही आसानी से इसको पे कर दोगे आठ सौ छियासठ रुपये पर मंथ के दर से। तो दोस्तों बस वीडियो में यही था, जरूर आपको पसंद आया होगा। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल होता है तो आप हमसे बेधड़क पूछ सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। शेयर उन लोगों के लिए करें अगर वो ग्रामीण क्षेत्र में हो, उनके इधर बिजली की व्यवस्था नहीं है, या शेयर उन लोगों को करें जो बिजली की पूर्ति पूरी तरह से नहीं हो पाती है, उनको बिजली की खपत अधिक है लेकिन उनको बिजली नहीं मिल पाता है। तो वीडियो को शेयर जरूर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो बेधड़क पूछ सकते हैं। अगर दोस्तों आप tech gupta चैनल पर नए हैं, हो सके तो हमारे चैनल को यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल के आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और आप हमारे वीडियोस को रोजाना देखते रहें। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।